नमस्कार दोस्तों एक बर फिर से नई और तादय वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं आज की ये वीडियो तुलारासी वाले जातकों के लिए बहुत आ הכाशर बहुत महतपोंड रहने वाली हैं आपको घर बनाने का सपना, वहान लेने का सपना, नई जगह निवेस करने का सपना, और कई शेतरों में भाग लेने का सपने विपूरे होंगे। विद्ध्यार तो को भी अपने हर मंदिलों की प्राप्ति होंगे विरुजगारों की प्राप्ति होंगे आप अगर सिविल सर्जन हैं तो आपको इसमें विसेश बेड़ी कुसकवरी की प्राप्ति होंगे बैपारे बैवसाई नौकरी पेसा वाले लोगों को इसमें विसेश कारी शेतर में पदोनती मिल सकता है ओफिस में आपके अधिकारी भी आपको साथ देने वाले हैं आपको हर जगा अपने सानो सोकत के बारे में सोर सुनाई देने वाला है मतरों यह विडियो अगर आपको अच्छा लगे तो विडियो को आखरी तक जरूर देखें उससे पहले इस विडियो का कोई सब बाड़ अगर आपको अच्छा लगे दे विडियो को लाइक करें माता रानी के सच्छे बगत कमेंड बॉक्स में जै माता दे अवस से लिखें मत्रों तुलारासी वाले जातको का पारिवारिक जीवन में बहुत ही अच्छा रहने वाला है आपको मान सम्मान में अविस से पुड़ती होंगे आपको भाग का साथ मिलने वाला है आपके परियास भी आपको फल देने वाले है आपके अदूरी चाहें पूरी होंगे वैवसाइक संद्रब में महात्मकांचाही योजनाओ की शुरुआत की जा सकते हैं अगर आप उच्छे अद्धन के लिए या फिर विदेश के लिए नौकरी के लिए आप अगर विदेश जाना चाहते हैं तो आप निरास नहीं होंगे आपके काम्यावी में विर्दे होंगे तुलारासी वाले जातकों के हरसबने साखकार होने वाले हैं आप प्रभावसाली लोगों से मिल सकते हैं और यदि पैत्रिक संपतिय से संबन देद कोई भी मामला अगर आपका लंवित हैं तो आपको उसको बक्ष में किया जा सकता ह आपको प्रिवार में कई प्रकार के सुबसमाचारों के प्राप्ते होंगे उस सब हो सकता हैं प्रेम समंद भे आपके मदबूत रह सकते हैं तुलारासी वाले जातकों का अत्मिस्वात अवस्से बढ़ने वाला हैं आप वैपार वैवसाय में दिंदूगने राद चोगने इतर की करने वाले हैं आपका आने वाला समय आपके जीवन में आने प्रकार के कई सारी खुषाग एक साथ दस्तक देने वाला हैंै आपको नई के समझदारे या फिर नई एस्वेशन में प्रिवेश करने का मोका में राप्तों होने वाला हैं मत्रों तुलारासी वाले जात्कों का समाधिक दार्य बढ़ने वाला हैं आपको जमहत्पुन गरेशन को अस्तापित करने वाले हैं आपको पढनेयास बिचारों और कारेसलिक के साहर न की जाएंगे वेते इस्तित्यों में भी आपका सुधार अवस्चे होंगे लेकिन आपको सावधाने से सोचने के बाद है नई संपत्ति में निवेच करने के जोरत होंगे आप अध्यात्मिक्ता गजविदियों की ओर अकर रहेगा परिणाम भी आपके पक्ष में आएंगे आपके निजी जिन्दगी में सब कुछ बढ़ियां होंगे आपको प्रिवार और जीवनसाती का सहयोग में लिवाला हैं लेकिन भाईवनों के साथ आपका बाद विवाद हो सकता हैं आपका अधन प्रेम समंदों के लिए कोई विपरकार का चलकँ पड़ हैं तो आप उन सबी से पराप्त होने बाला हैं जो आपके दुसमन आपके किलाभ सडियंतर रजग करते थे आपको नीचा दिखाने का प्रियासा आपको किसे शमाज में बेजत्ती करने का प्रियास क्या करते थे उन दुसमनों को अब सजा बनाये रखने की जुरुत होंगे अगर आप अपने मन मस्तिक सो और अपने सोच को सांत रखोगे तो आपके जीवन में हर काम आपके पक्ष में होगे हर चीजियां आपको फेबर में होगे आपके लिए नवस्त क्रोच बतना इसरे करसावेत होंगे आलाके आर्थिक तनाव रहेगा आपको इसमें घटे मेठे दोनुत्र के अनुवव की प्राप्ति होंगे आपको संतान की और से कोई बड़ी खुशकवरी की प्राप्ति होंगे विवाहितों को विवाहितों को संतान सुकों की प्राप्ति होंगे विरुजगार लोगों को रोजगार की प्राप्त ुझोगी आपका अध्यान के अंदर तरहेगा आपको इंपनी उजनाओं को सफ़ल बनानी के लिए अपने सहकर्मी करक्षन भी प्राप्त हो सकते हैं दंदुलत में बड़ोत्री करने के मोके भी प्राप्त हो सकते हैं परिवार के साथ बिताया गया समय भी आपके लिए कफी आनंद में अवस्य रहेंगे परिवार के लोगों के साथ जाद से जाद समय व्यत्तीत कर सकते हैं परिवारी की स्थितों में आपका सुधार होंगे आपके परिवार में हो रहे हैं गरीकलेश या परिबार में हो रहे हैं मदभेद आपके दूर होने वाले हैं समाधिक शेत्र में आपका अपिस संक्रिया रहने वाले हैं अगर आप और विवाहित हैं तो साधी करने का विचार आप कर सकते हैं वैवसाइक संदर्ब में आपको कुछ मुस्किलो का सामना भी करना पड़ सकता है समय पर ढंग से चीजों को पूरा करने के लिए आपको अत्रिक्त प्रियास वे अवस्य करने होंगे जल्दबादी में निरने लिले से बतने का प्रियास करने होंगे जोकिंबरे कर्मों से बचे रहनी की अवस्य कोसस करें क्योंकि जोकिंबरा नरने आपके लिए आपके परिवार के लिए नुकसान दायक हो सकता है मत्रों इस समय आपको बताना चाहेंगे कि देवी देवताओं की किर्पवे आप लोगों परबन रहेंगी दिन के कारण आपके अधिक्तर कारी विपूरे होंगे आपके सामाधे पत परतिष्टा में वड़ोत्री होंगी समाध वाले घर वाले प्रिवार वाले आपके इज़त करने वाले हैं आपके बरसों से पुराने अटके वे कारी को फिर से प्रारंब कर सकते हैं आप अपने सपनों को साकार कर सकते हैं आपके इज़त में बड़ोत्री होंगी आपके मान सम्मान में बड़ोत्री होंगी और और विवाहितों को विवाका प्रिस्ताव मिले ले वाला है आपको अचानक से मौधरिक लाप के प्राप्ति हो सकती है और यह आपके वज़त का हिस्सा बन सकता है, आपको जीवन में लगातार भागी का साथ मिले वाला है, आप पर भावसाली लोगों से संप्रगवे स्ताफित कर सकते हैं, आप नई साजिदारी में परिवेश कर सकते हैं, जो आने वाली दिनों में समय भी आपको लाव को सकता है, अगर आप काम के लिए विदेश आना चाहते हैं, तो आप अपने प्रियासों को आगे बढ़ाएं, वित्यमामले आसानी से आगे बढ़ेंगे, पर्तिदंदू की गद्वदियां आपको नुकसान चाहकर भी नहीं पहुंचा सकती हैं, आपके जो भी सत्रू हैं, जो भी कम्पिटेटर हैं, जो भी आपके जीवन में बाधा या रोड़ा बनने का परियास कर रहे हैं, उन्द सबों से आपको अब सुटकारा मिले वाला है, आप अपने प्रिवार के साथ कहीं तरतियात्रा पर जा सकते हैं, जो के महत्ति महत्पुनर काफी लाब दायक के क्या प्तराएं होंगी, मुर्ण जगदायक क्या प्तराएं होंगी, और जो आपको सुक्षांती की फ्राप्ति करवा सकता है, आपके मन में उठ रही बैचैनी को सांत कर सकता है, यह समय कुदू को अस्तापित करने के लिए सबसे अच्छा समय रहेगा, बाधाएं और दें और अपने कोसल से अपने पर्तिदंदू से आगे निकल जाएंगे, आपका आत्मिश्वास बढ़ेगा, आप राजने दिक गद्विदियों के फ्रते आकर्शित हो सकते हैं, आपको कुछ नई जिम्मेदारी दी जा सकती हैं, बैपार विस्तार के लिए समय काफी अच हैं, कि अब आप लोगों को दिन दूगने, रात चोगने तरकी करते वे आगे बढ़ेंगे, परिवार में सुख समर्दी रुपे पैसा लगातार बने रहेंगे, इंकम के छेत्रों में लगातार वड़ोतरी होंगे, रलाई जगडों से दूर हैं, बार बार लगातार किया अपरियाज आपके लिए बेहदी अनिदजाइक रहेंगे, आप अपने घर परिवार के साथ किसी तिर्थासल की यात्रा का प्रोग्राम बना सकते हैं, आपकी यार्थे की स्थितिया मजबुत होंगे, आपने वेतनवे वड़ोतरी मिलेंगे, कारोबार में लाप के इसे होंगे, जिसके मिनडे से आपके लाइफ में खुश्यां दुगनी होंगे, परिवर्तन प्रकृति का नियम है, समय समय पर आपको अपने जीवन में अनेक बदलाब भी देखने को मिलेंगे, और अगर आप इसी तरह मन लगा कर कारी करेंगे, तो आपको सफलताने से त प्रकृति होंगे, सेहत के मावलों में आप खुद को ताजिगी से भरा हुआ मैसूस कर सकते हैं, स्वादिष्ट भोजन का अनन्द ले सकते हैं, यात्राएं भी मरनदक सावित होंगे, और कोई चेज उधार आपका दिया हैं, तो भी आपको आपस मिल सकता हैं, आप भाग के प्रेम का प्रस्ता मिल सकता हैं, जो लोग सिच्चा के शितर से जुड़े वे हैं, उनका समय मिला जूला रहेगा, आपको अपने मेहनत के बलबुते अच्छे सफलता हासल होंगे, अनववी लोगों का सहीयोग मिल सकता है, कारिष्टर में वड़ी सित्रिकारी का साथ ख कर महत्पुर्ण चर्चा कर सकते हैं, घर के कया फिलट करने के लिए नई सजासिदावट का विचार कर सकोगे, आपको अपने कारे में संतोस का अनवव होंगे, इस तुरियों की और से आपको सम्मान मिल सकता है, माता फिता के साथ समंद अच्छे रहेंगे, और आपके सभ लिए गया महत्पुर्ण ने लावदायक और फायदमंद सावित होंगे, और किसी मित्र के सहीयोग से आपको लाव की प्राप्ति होंगी, आपको आपके किस्मत में बड़ा परिवर्तन देखने को मिल सकता है, आपके जीवन में आने बाले सभी परकार के प्रसानियां और क आनक आपको बड़ी खुसकावरी मिल सकती है, जितना आप गरीब और जरुतमन लोगों की मदद करेंगे, उतनी ही तेजी से अपने जीवन में प्रगति करते हुए आगे बढ़ेंगे, गर प्रिवार में सुक्समर्दे, रुपे पैसा लगातार बने रहेंगे, धनलाव औ और बचत में बड़ोतरी हो सकती है, आपको अपना सच्चा प्यार मिल सकता है, आपके जीवन में आपको सफल होने से कोई विज़ा तक इस धर्ती पर नहीं रोग सकता, चाहे तो आप आजमा कर देख सकता